नमस्कार मैं शिवांजली और आप देखने दफुल वॉल्यूम भारत में क्रिकेट एक नई उचाई को छूरा है और इसकी उचाई 8000 फीट से अब 11000 फीट जा पहुंचिए जैसा कि हम सभी को पता है कि किसी भी दूसरे खेल के बजाए भारत में क्रिकेट को सबसे जादा प आज इसे हमारे पूरे देज में बहुत ही उच्साह के साथ खेला जाता है इसी क्रिकेट प्रेम को देखते वे भारत को एक सौगात मिनने जा रही है अब 11000 फीट की उचाई पर लगेंगे चौके और छके ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि भारत में बनने जा रहा है दुनिया का सबसे उचा क्रिकेट स्टेडियम आएए चलते हैं और जानते हैं इसके बारे में विस्तार से भारत में क्रिकेट नई उचाईयों को छू रहा है और हिमाचर प्रदेश के लोहौल्स पिटी घाटी में सिसु गाव दुनिया के सबसे उचे क्रिकेट स्टेडियम को बनाने के लिए तयार है जी हाँ हिमाचर प्रदेश में 11,000 फीट की उचाई पर देश का सबसे उचा क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है दिल्चस्प बात यह है कि जनरल क्रिकेट ग्राउंड्स के विपरीत इस स्टेडियम को आदिवासी दौरा फंडिंग किया जाएगा 38 बिगा भूमी पर बनने जा रहे इस क्रिकेट स्टेडियम के निर्मान को लेकर प्रक्रिया शुरू हो गई है 11,000 फीट की उचाई पर बनने वाले इस स्टेडियम की चमता 10,000 दर्सक होंगे यह स्टेडियम अटल टनल रोतांग के नौर्थ पोर्टल से महज 8 किलोमीटर दूर में स्थित होगी इस स्टेडियम के बनने से सिसु गाओं में येरोपियन देशों की तर्च पर क्रिकेट खेला जा सकेगा आपको बता दे कि हिमाचल प्रदेश के सोलन के चायल में दुनिया का हाइस्ट क्रिकेट पिच है जो की लगवग 8,000 फीट की उचाई पर स्थित है हाला कि धरमशाला का हिमाचर प्रदेश Cricket Association Stadium दुनिया का हाइस्ट International Cricket Stadium है पतियाला के महाराज भुपिंदर सिंग ने 1893 में शिम्ला जिले में चाहिल क्रिकेट ग्राउंड बनवाया था यह क्रिकेट मैदान चायल के दशनिये हिल स्टेशन में स्थित है और पोलो के लिए भी उपयोग किया जाता है आज यह मैदान भारतिय सेना और चायल मिलिटरी के अधिकार छेतर में है फिलहाल इसका उपयोग मिलिटरी अकैडमी दोरा मल्टी स्पोर्ट्स अक्रिविटीज और कुछ क्रिकेटरों के लिए अभ्यास मैदान के रूप में किया जाता है वही धरमसाला स्टेडियम की उचाई 4780 फीट है और इसे 2003 में बनवाया गया था इस स्टेडियम ने रंजी ट्रॉफी मैचो और अन्य घरेलू मैचो के लिए हिमाचर प्रदेश क्रिकेट टीम के लिए घरेलू मैदान के रूप में भी काड़े किया है यह लाहौल्स पिटी स्टेडियम तापमान और मौसम के लिहाद से भी बेमिसाल होगा इस स्टेडियम के डिजाइन और एक्जाक लोकेशन को भी फाइनलाइस कर लिया गया है अटल टनल के पूर्ण निर्मान होने के बाद अब इस स्टेडियम के महत्ता और भी बढ़ गई है अटल टनल से घाटी में परियतन को बढ़ावा मिला है जबकि यह क्रिकेट स्टेडियम बनने से परियतन कारोबार और अधिक बढ़ेगा दुनिया का सबसे बारा क्रिकेट स्टेडियम भारत का नरिंद्र मोधी स्टेडियम है इसके बनने के बाद अब लाहौल्स पिटी घाटी के सिसु गाव में दुनिया के सबसे उचे क्रिकेट स्टेडियम बनने से भारत का नाम एक और उपलबधी में जुर जाएगा जो यूगो यूगो तक याद किया जाएगा ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहें दफुल वॉल्यूम धन्यवाद